साल 2024 के अगस्त महीने में निफ्टी, बैंक निफ्टी ट्रेंड्स कैसे रहेंगे और गोल्ड और सिल्वर प्राइसेस के ट्रेंड्स कैसे रहेंगे, उसके ऊपर है ये tarot reading. आगे बढ़ने से पहले एक डिस्क्लेमर, मैं किसी तरह की कोई रिकमेंडेशन नहीं कर रहा हूँ। आपको कोई भी डिसीजन लेना हो तो उससे पहले आप आपके सेबी रजिस्टर्ड फाइनेंशियल एडवाइज़र से सलाह ज़रूर लें। ये रीडिंग केवल एंटरटेनमेंट और एजुकेशन पर्पस के लिए है, नॉलेज पर्पस के लिए है। ठीक है, अब शुरुआत करूंगा रीडिंग से। Sensex, Nifty, bank Nifty, gold, silver. तो सिल्वर प्राइसेस थोड़े यानी अपवर्ड ट्रेंड में ही रहेंगे, बट बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन ना रखी जाए। बट ये देखिए गोल्ड प्राइजेस, अभी मेरी जो लास्ट मंथ जुलाई मंथ की प्रिडिक्शन थी गोल्ड प्राइजेस के ऊपर, वो एकदम परफेक्ट निकली। अचानक से गोल्ड प्राइजेस में बजट के बाद गिराव गिरावट आई। वैसे ही ये महीने में गोल्ड प्राइजेस में अचानक से बढ़त दिख सकती है। अचानक से गोल्ड प्राइजेस फिर से अपवर्ड ट्रेंड्स में जाएंगे। ठीक है, तो गोल्ड प्राइजेस हाइक होने की पूरी संभावना है, वो भी अच्छी खासी। फिर बैंक निफ्टी एक से दस अगस्त कुछ परेशानी यानी डाउन, दस से ग्यारह से बीस अगस्त अगेन रिकवरी, और इक्कीस से इकतीस अगस्त थोड़ा सा वापस से upward trend. All in all average. Nifty first ten days looks good, second ten days यानी ग्यारह से बीस अगस्त टावर कार्ड, अचानक से कोई न्यूज़ और धड़ाम नीचे। Then last ten days इक्कीस से इकतीस August looks good. Sensex again first ten days very good, इक्कीस से इकतीस अगस्त कुछ खास नहीं, और लास्ट टेन डेज गिरावट। सो ऑल इन ऑल जो फर्स्ट टेन डेज़ हैं वही ठीक ठाक लगते हैं सेंसेक्स और निफ्टी के हिसाब से, उसमें आ, कुछ बढ़त दिखती है और आखिरी के दस दिनों में कुछ इम्प्रूवमेंट्स दिखती है, रिकवरी दिखती है। यहाँ पे बीच के जो दस दिन रहेंगे अगस्त महीने के, उसमें सेंसेक्स और निफ्टी में आ, कहीं ना कहीं गिरावट हो सकती है, स्पेशली रियल एस्टेट स्टॉक्स में या जो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड कुछ स्टॉक्स हैं उसमें भी गिरावट दिख सकती है। All in all average month for stock market ahead. Thank you.